हाई गाईज वालकूम बैक आप सभी का अपने चानल पे बहुत ही ज़्यादा स्वागत है गाईज यह डिवाइस आप कैस कर सकते हो यह डिवाइस कौन सा रहने वाला है यहाँ पर आप चेक कर सकते हो इस डिवाइस में आपको कैप्चर बटन देखने को मल रहा है इस डिवाइस के जो कैमरा मेकेनिजम है वो कैसे काम करता है कैप्चर बटन उसके बारे में हाज की यह वीडियो रहने वाली है अगर आप सभी भी आईफॉन 16 प्रो बाइक करने की सोच रहे हो या आपने अल्रेडी बाइक कर लिया है तो यह वीडियो स्पेसिफिकली आप सभी के लिए होने वाली है वीडियो को कम्प्लीट अल्देंट सक पॉच करना अगर आप सभी भी इसके कैप्चर बटन के बारे में यहां पर डिटेल वीडियो डून रहे हो तो ये वीडियो स्टार्ट को सति करने से पहले यहां पर इसका केस आप चेक कर सकते हो ये जो केस है आपको कैसा लगा मिरको कॉमेंट्स नहीं जिरूडर बताइए इसकी जो बिल्ड क्वाल्टी है केस की काफी बढ़िया है तो यहाँ पर आप अंदर देख सकते हो यह आपको देखने को मलेगा Polo की ब्रेंडिंग और साथ में आपको MagSafe का stand भी देखने को मल जाता है जिसको की आपको उच्छे से रख सकते हो अपने फोन को अगर आप कोई मुवी बगारा वाच कर रहे हो तो आप इस केस को कंस्डर कर सकते हो काफी बड़िया बेट क्वालिटी है इस केस की उसके बाद हम चलते हैं सीधा इसके कैमरा की और जो कि आपको capture button न्यू देखने को मलता है आईफॉन 16 सीरीज में सो सबसे पहले गाईस यहाँ पर इस button का का काम क्या है तो जैसे ही मैं यहाँ पर home screen पे हूँ यहाँ lock screen पे तो मैं simply यहाँ पर single tap करूँगा प्रेस करूँगा और यह अपना कैमरा जो है वो launch हो जाता है कुछ इस तरीके से तो first of all यहाँ पर आपको photos का option शो कर रहा है तो जैसे यहाँ पर आप फिर से धीरे से tap करोगे तो आपके सामने यह zoom button शो करेगा आपको करना क्या कि किसी भी control में shift करने के लिए फिर से आपको press करना है और यहाँ पर आपकी photo click कर देगा अगर आप जोर से click करोगे इस button पे जो capture button है तो lightly आपने click करना है और इसको swap करना है कुछ इस तरीके से जैसे swap करोगे आपके सामने यह zoom का option शो कर रहा है तो आप यहाँ से इसे shift कर सकते हो काफी बढ़िया smoothly तरीके से अगर मैं यहाँ पर zoom से हटा कर इसे depth में shift करूँ फिर मैं इसे यहाँ पर कुछ इस तरीके से shift करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो अब यह video mode में shift हो जुका है फिर से मैं यहाँ पर single press करूँगा और यहाँ पर इसको zoom की उपर हटा कर यहाँ पर कुछ इस तरीके से अपने modes को मैं change कर सकता हूँ अब यहाँ पर आपको photographic styles देखने को मल रहे हैं तो यहाँ से मैं अपनी photos को यहाँ पर click कर सकता हूँ और videos को यहाँ से shoot कर सकता हूँ अब यह video mode में है तो चलिए photo के mode में चलते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपका जो capture button है वो यहाँ पर काम करता है जैसे swap करोगे तो यह आपको अलग-अलग controls जो है वो show करने वाला है तो कुछ इस तरीके से जो भी tone आपको पसंद है जैसे कि यह tone मेरे को पसंद है तो इसमें मैं अपनी photos को कुछ इस तरीके से shoot कर सकता हूँ बस आपको यहाँ पर long press करना है और आपकी photo जो है वो यहाँ पर shoot कर देगा किसी भी tone में अगर आप फिर से इसमें lightly press करोगे यहाँ पर swap करोगे तो आप इसको change कर सकते हो अगर आपको चाहिए यह styles तो यहाँ पर मैं इसे lock करता हूँ अब यह style यहाँ पर आपको देखने को मलेगा कुछ इस तरीके से और आप यहाँ से इसे adjust कर सकते हो जो भी color tone आपको चाहिए आपके camera में तो आपको अलग-अलग presets यहाँ पर देखने को मल जाते हैं यह है cool rose और 7 में फिर से tap करो और यहाँ पर swap करोगे तो यह natural है और यह gold और यह वाला जो feature है यह है rose gold तो यहाँ पर आपको amber का भी option देखने को मल जाता है vibrant भी दिया गया है standard भी दिया गया है जो मर्जी आपको पसंद हो आप यहाँ से इसे select कर सकते हो यह dramatic है जैसे मैं यहाँ पर shift कर रहा हूँ यह आप dot देख रहे हो यह भी यहाँ पर move होता है कुछ इस तरीके से जैसे मैं इसे यहाँ पर shift करूँगा तो यह dot नीचे आ गया फिर उपर जला गया फिर यहाँ पर center में आ गया center में आएगा तो amber position आए और यह मेरे को सबसे बढ़िया लगा और जैसे मैं इसकी photo को shoot करूँगा और इसके quality चेक कर सकते हो आप बहुत ही बाकमाल quality है iPhone 16 Pro के cameras की triple camera setup आपको यहाँ पर देखने को मल जाता है तो पहली बार जब मैं इसको use कर रहा था तो मेरे को पता नहीं चला था कि इसका जो function है वे कैसे काम करता है जैसे इसमें मैं open करूँगा तो यहाँ पर यह photo mode में open हो जाता है फिर से light press करो और यहाँ पर फिर से swap करोगे तो फिर आपको यह जो controls है वो यहाँ पर show करता है कुछ इस तरीके से आप इन hidden controls को use कर सकते हो अपने iPhone 16 Pro में तो इस तरीके से आपका जो यह बटन है capture बटन यह काम करता है अगर मैं इसको video mode में shift करूं तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से swipe करने पर आप इसे change कर सकते हो जैसे भी आपको चाहिए time lapse करनी है slow motion creative यहाँ आपको cinematic mode में चाहिए यहाँ आपको photo mode में चाहिए कुछ इस तरीके से अगर मैं यहाँ पर photo mode में shift करूँ तो यहाँ पर आपको light press करना है अगर video mode में shift करूँ तो यहाँ पर फिर से आपको light press करना है और यहाँ से आप zoom कर सकते हो अपनी videos को यहाँ अपनी photos को तो काफी बढ़िया तरीके से यह जो zooming effect है वो यहाँ पर आपको देखनी को मल जाता है कुछ इस तरीके से अगर मैं यहाँ पर थोड़ा सा hard press करूँ तो यह video जो है वो record करना start कर देगा तो कुछ इस तरीके से यह सारा capture button का जो mechanism है वो यहाँ पर काम करता है इसके बाद जो settings है जो capture button की वो भी यहाँ पर आपको देखनी को मल जाती है camera में जाना है settings में और यहाँ पर आप देख सकते हो system settings में आपको camera control देखने को मल रहा है तो यहाँ पर आपको single tap करना है तो guys यहाँ पर आप देख सकते हो single click के ऊपर आप camera को launch कर सकते हो और यहां से scanner को भी on कर सकते हो यहां से आप instagram को भी launch कर सकते हो यह सारी stories जो है वो आप यहां से ही add कर सकते हो चाहे वो instagram की हो चाहे वो किसी और की हो जो यहां पर आप देख सकते हो choose gesture to open the camera app double click या single click तो मैंने इसे single click की उपर रखा हुआ है ताकि single click करने पर मेरा camera application है वो directly open हो जाए मेरे home screen की उपर से तो आप इसे none की उपर भी set कर सकते हो आपके हाथों में है कौन सा control आपको यहां पर launch करना है जैसे मैं यहां पर instagram को open करूँगा तो यहां पर मेरे को simply single click करने है मेरे instagram open हो जाता है सीधा directly story में लेकर जाएगा तो यहां से आप इसे change कर सकते हो तो यह जो feature है यह capture button के मेरे को काफी बढ़िया लगे और आप इन्हें edit भी कर सकते हो कुछ इस तरीके से आपको कैसा लगा यह iPhone 16 Pro का capture button मेरे को comments में ज़रूर बताएं I hope आपको यह video पसंद आई होगी सो मलते हैं guys अगली video में So thanks for watching, thank you so much